हेलो वॉरियंस, सो आज इस वीडियो में आप सीखोगे कि Pixel Lab से आप नॉर्मल और एट्रैक्टिव पोस्ट किस तरीके से आप बना सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और डायरेक्टली पिक्सल ओपन करते हैं। ये रहा हमारा पिक्सल। तो जैसे ही आप ओपन करोगे ये टाइप की स्क्रीन आपके सामने होगी। पहले जिस तरीके का जिस फ़ोटो पे हमें एडिट करना है वो पहले फ़ोटो हम लोग सिलेक्ट कर लेंगे। तो ये जो कॉर्नर पे आपको Pixel Lab दिख रहा है लिखा हुआ, उसके ऊपर प्लस साइन है, वहाँ पर क्लिक करेंगे। फ्रॉम गैलरी वहाँ से हमारी हम लोग पिक सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे पिक है, मैंने ये एक सेट कर ली। अब यहाँ पर आपको जो नॉर् कॉर्नर पे आपको बहुत अलग-अलग मतलब साइज़ दिख रही होगी, उसमें से जो वन एंड वन है, वन रेशियो वन, वो वाली पोस्ट आपको मतलब वहाँ पर सिलेक्ट करना है और वो साइज़ सिलेक्ट कर लेनी है। जो भी पोस्ट आप जो जैसे भी पोस्ट आप लेते हो यही साइज़ लेनी है, ताकि तभी ये Pixel Lab पे फिट हो पाएगी। So one and one ratio वाली हमने साइज़ ले ली और यहाँ पर नीचे हम लोग डन कर देंगे। उसके बाद इसको पूरा इस तरीके से इसके ऊपर एडजस्ट कर देंगे। इसके बाद हम लोग लेंगे शेडो, जो हमें यहाँ पर पोस्ट में नीचे लगाना होगा। तो सेम वही प्रोसेस करेंगे जहाँ से हमने पिक्चर लिया था, उसी तरीके से वहाँ से हम लोग शेडो वाली पिक लेंगे। फ्रॉम गैलरी क्लिक की, स्क्रॉल डाउन, ये हमने यहाँ पर आ गया। इसको जैसा है वही साइज़ में पूरा का पूरा हमें राइट क्लिक करना है। ये पिक्चर आपको हमारी तरफ से आपको मिल जाएगी, आपको कहीं और से डाउनलोड नहीं करनी। सो ये जैसे ही हमने यहाँ पर अपलोड कर दी, इसकी साइज़ हम लोग यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल करके बहुत बड़ी कर देंगे, थोड़ा और थोड़ा और बड़ा कर दिया हमने। अब यहाँ पर हम लोग नीचे इसको एंड में नीचे रख देंगे। आपको देखना है कि दोनों साइड, जैसे कि यहाँ पर देखिए लेफ़्ट में जगह रह रही है, ऐसी जगह नहीं रहनी चाहिए। राइट में जगह रह रही है तो वो नहीं रहनी चाहिए, एकदम मिडल में आना चाहिए, जिस तरीके से दोनों साइड से वो शेडो कवरेज हो जाए। अगर नहीं हो रहा है फिर से यहाँ पर थोड़ा ऊपर स्क्रॉल कीजिए और, और थोड़ा पिक्चर को ड्रैग करके बड़ा कर लीजिए, ताकि हम लोग यहाँ पर सेट कर लें। ओके, और ये हमने यहाँ पर डन कर दिया, शेडो हमारा लग गया है। अब देखिए थोड़ा नीचे रखिएगा, पूरा मिडल में पिक्चर पे नहीं रखना है वरना पिक्चर हाइड हो जाएगी। थोड़ा नीचे आपको यहाँ तक रखना है। ओके, अब हम लोग टेक्स्ट सेलेक्ट करेंगे। टेक्स्ट के लिए सेम वही प्रोसेस, जहाँ पर हमने पिक्चर सेलेक्ट की थी वहाँ पर प्लस है साइन, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमें टेक्स्ट का ऑप्शन पहला मिलेगा, वहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे। सो ये हमारा टेक्स्ट आ गया। इसमें हम लोग डबल क्लिक करेंगे, इसलिए हम लोग टेक्स्ट एडिट कर सकेंगे। अब मैं लिखता हूँ this is my moment, my moment and I will leave it.
लीव it. अब <clears throat> इसको जिस तरीके से हमें सेट करना है, अगर तीन लाइन में करना है या चार लाइन में करना है, जिस तरीके से आप करना चाहते हैं इसको यहाँ पर ही हमें सेट कर देना है। ओके, तो हम लोग इसको टू लाइंस में ही रखते हैं, तो हमने ये टू लाइंस पे रख दिया और इस पर यहाँ पर ओके करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये टू लाइंस में ये फ़ॉन्ट यहाँ पर आ जाएगा। अब इसको एक चीज़ करना है, यहाँ पर हमने क्लिक किया हुआ है, नीचे आपको एक ए दिख रहा होगा साइन पे, वो ए पे हम लोग क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस नीचे आ जाएंगे। तो पहला जो काम हम लोग करेंगे वो थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर जो बी आपको दिख रहा है, बी, पहले वहाँ पर बी पे स्टाइल पे वहाँ पर क्लिक करेंगे और ये जो बोल्ड साइज़ है बी वाली वो क्लिक करेंगे तो ये जो फ़ॉन्ट है पूरा वो बोल्ड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, उसके बाद थोड़ा हम और स्क्रॉल करेंगे और ये जो बैकग्राउंड के बाजू में दिख रहा है अलाइंड, वहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे और ये जो मिडल वाला ऑप्शन है यहाँ पर वो क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट एकदम पूरा परफेक्टली सेट हो जाएगा। उसके बाद राइट क्लिक करेंगे तो टेक्स्ट के साथ आपको ये प्रोसेस करनी रहेगी जैसे ही आप कोई भी टेक्स्ट अपलोड कर देते हैं। ये प्रोसेस यहाँ पर आपका कंप्लीट हो गया। अब मैं आपको यहाँ पर कलरिंग किस तरीके से आप अगर आप लगाना चाहते हो कोई फ़ॉन्ट कोई टेक्स्ट में दूसरा कलर लगाना है तो वो किस तरीके से लगा सकते हैं वही देखेंगे। इसी में हम लोग आगे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको कलर दिखेगा, ये जो कलर दिख रहा है वहाँ पर क्लिक किया, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो समझ लीजिए हम लोग जो मूवमेंट है उस पर दूसरा कलर लगाना चाहते हैं। तो ये जो पूरा एरिया हम लोग हैं वो अभी देखिए यहाँ पर कहीं पर भी आप टेक्स्ट पे ये पूरा कवरेज कर सकते हैं। मैंने सिर्फ मूवमेंट पे किया, थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करेंगे, जो भी कलर मैं रखना चाहता हूँ वो मैं कलर रख सकता हूँ। फ़िलहाल मैं ऑरेंज रखता हूँ तो आप देखिए मूवमेंट पे दूसरा कलर आ गया। अगर मैं ये ग्रीन रखता हूँ तो ग्रीन आ जाएगा। उस तरीके से अभी मैंने ऑरेंज रखा। उसके बाद मुझे दूसरे फ़ॉन्ट पे दूसरा कलर लगाना है तो मैं थोड़ा और नीचे स्क्रॉल करूँगा और लीव पे रखा, उस पर वो क्लिक करूँगा तो आप देखिए लीव पे दूसरा कलर आ जाएगा। यहाँ से आप राइट क्लिक करेंगे तो ये आपका टेक्स्ट दूसरे कलर के साथ आ जाएगा। तो यहाँ पर टेक्स्ट पे किस तरीके का आपको आ, मतलब बोल्ड कहाँ से करना है, कहाँ से सेंटर रखना है, वो चीज़ आपने यहाँ पर सीख ली। किस तरीके से दूसरा कलर अगर आप लगाना चाहते हैं, वरना परफेक्टली वाइट रखिए, ब्लैक बैकग्राउंड है तो वाइट परफेक्ट फ़ॉन्ट लगेगा। सो इस तरीके से आप अगर कलर लगाना चाहते हैं तो कलर भी लगा सकते हैं। ये हमने सेट कर दिया, ये यहाँ पर रख दिया। उसके बाद आपका नेक्स्ट प्रोसेस होगा वो कि आपको अपना यूज़र नेम लगाना है। सेम प्रोसेस करेंगे, टेक्स्ट प्लस पे साइन क्लिक करेंगे, टेक्स्ट सिलेक्ट करेंगे, डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम लगाना है। तो आई जी स्लैश। अब देखिए ब्रैकेट्स हर एक चीज़ को बारीकी से देखिएगा। आई जी लिखा है तो मैंने स्पेस किया, फिर उसके बाद एक ब्रैकेट लगाया, एक स्लैश लगाया, उसके बाद फिर से मैंने स्पेस किया, उसके बाद एट द रेट, बाद में आपका जो भी यूज़र नेम है वो हमें लगा देना है। जैसे कि एक्स वाई जेड मैंने ये लगा दिया, डन करेंगे। इसका हम लोग फ़ॉन्ट दूसरा सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्लिक किया, थोड़ा और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देखिए ए बी लिखा आ रहा है, फ़ॉन्ट ए बी। तो वहाँ पर क्लिक करेंगे, आप कोई भी फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए ये जो एरियल है, अब कोई भी नॉर्मल जो ये फैशनेबल स्टाइलिंग फ़ॉन्ट मत लीजिएगा आपके यूज़र नेम के लिए, कोई भी नॉर्मल जैसे कि एरियल है, एरियल लिखा आ रहा है। उसके बाद ये जो रोबोट रेगुलर है, रोबोटो कॉन्डेंस रेगुलर, इस तरीके से जो नॉर्मल फ़ॉन्ट है वो आपको लेना है। मैंने ये एरियल ले लिया, इसको ओके किया। सेम इस पर वही प्रोसेस करेंगे, बी पे क्लिक करेंगे और इसको पहले बोल्ड कर देंगे। बोल्ड कर दिया, टिक कर देंगे राइट, और इसको हम लोग यहाँ पर नीचे इस जगह से साइज़ आपको थोड़ी बहुत छोटी कर देनी है, जिस इस तरह की इतनी साइज़ की। ये हमारा यूज़र नेम यहाँ पर लग गया। अगर आप यहाँ पर कॉर्नर पे लेफ़्ट में लगाना चाहते हैं या राइट पे, कहीं पर भी ड्रैग करके। अब ये दे ध्यान दीजिएगा कि ये जो हमारा शैडो लगा हुआ है उस पर भी अगर हमारी मतलब क्लिक होगा तो वो भी मूवमेंट होगा, इसलिए पहले वहाँ पर क्लिक करना है और फिर ड्रैग करना है, तभी आप अच्छी तरीके से ड्रैग कर पाओगे। ओके, अब ये हो गया और यहाँ पर आपने अपना फ़ॉन्ट लगा दिया। अब यहाँ पर ये जो प्लस साइन के बाजू में राइट में ही ये जो दिख रहा है, यहाँ पर सेव एज इमेज करेंगे तो आपका ये जो पिक्चर है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप नॉर्मली एक पोस्ट को आराम से एडिट कर सकते हैं। अभी कुछ पोस्ट होगी जहाँ पर आपको हिंदी टेक्स्ट होंगे, तो हिंदी टेक्स्ट अगर आपके कीबोर्ड में आप अच्छी तरीके से टाइप नहीं कर पा रहे हैं तो उसके लिए मैं आपको ऑप्शन बताता हूँ। जैसे कोई भी हिंदी टेक्स्ट आपको कहीं पर भी मिले उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये आपके जो गूगल की स्लाइड होगी, यहाँ पर जो आप स्लाइड दिख रही है माइक है, उसके बाजू में एक कैमरा जैसा कुछ ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। मैंने कुछ पिक्चर्स क्लिक की है हिंदी टेक्स्ट में, सो वो मैंने वो मैं पोस्ट सिलेक्ट करूँगा। अब बाजू में सर्च के बाजू में आप देखिए टेक्स्ट है, तो टेक्स्ट पे मैंने क्लिक किया। अब ये जो यहाँ पर जो भी जहाँ पूरी पिक्चर में जितना भी टेक्स्ट होगा वो सिलेक्ट हो जाएगा। आपको जस्ट वहाँ पर क्लिक करना है और कितना टेक्स्ट आपको वहाँ से उठाना है वो सिलेक्ट करना है। कॉपी टेक्स्ट पे आप क्लिक करोगे तो ये टॉप ये जो टेक्स्ट है वो कॉपी हो जाएगा और यहाँ पर सेम यहाँ पर आ जाएंगे।
और आप यहाँ से फिर से टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करेंगे, वो जो टेक्स्ट आपने कॉपी किया था आप यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। आप जिस तरीके से जितनी लाइंस आप लगाना चाहते हैं उतनी आप लगा सकते हैं। तीन हमने रखी तो आप देखिए उस तरीके का टेक्स्ट यहाँ पर आ गया। ठीक है, फिर जिस तरीके का जो भी एडिटिंग हमने आपको बोला वो एडिट करके आप उस तरीके से यहाँ पर लगा सकते हैं। तो इस तरीके से आप एक नॉर्मल पोस्ट Pixel Lab में आसानी से एडिट कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं शेडो लगाना वगैरह वो आपका, आप यहाँ पर और एक्सप्लोर कीजिएगा तो आप अच्छी तरीके से और सीखोगे। बाकी हमें नॉर्मल एक पोस्ट बनाने के लिए किस तरीके से वर्क करना है वो पूरे इस वीडियो में हमने कवर कर लिया, कर, कर लिया है। सो जाइए और इस तरीके से आप अपनी बेस्ट पोस्ट बनाइए। Okay, that's all for this video.